Today we are going to discuss a drug that is called as ceftazidime. अब ceftazidime बेसिकली क्या है, इसकी डोजेज फॉर्म क्या है, यूजेस क्या है, क्लिनिकली कौन सी बीमारियों में इस्तेमाल की जाती है, इसको इस्तेमाल करने से क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स आ सकते हैं और इसकी एडमिनिस्ट्रेशन यानी पेशेंट को किस तरह से दी जाती है, इन तमाम चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। लिहाजा इस वीडियो के एंड तक हमारे साथ बने रहिए और एंड पर लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। स्टार्टिंग विद द ड्रग, सबसे पहले जो जब बाजार जाते हैं, फार्मेसी पे जाते हैं Ceftazidime का पूछने, तो दरअसल ये एक antibiotic है और ये आपको इस ब्रांड पे मिलती है, जैसे कि Fortum इसका बहुत ही स्पेसिफिक ब्रांड है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा इंजेक्शन Ceftazidime injection आते हैं, इसके अलावा टेजिबिस वन ग्राम की इंजेक्शन आती है। फिर ये इंडिया पाकिस्तान में इसी नाम से अवेलेबल है और ये बड़ी आसानी से आपको मिल जाती है। लेकिन क्योंकि ये इंजेक्शन है तो ये आप खुद से कभी नहीं यूज करते, या तो हॉस्पिटल में होंगे या कोई नर्स आपको एडमिनिस्टर कर सकता है। उसके बाद starting with the dosage form, देखिए एक तो आपने बात कर ली कि इंजेक्टेबल सोल्यूशन है, 20 mg में भी आते हैं और 40 mg में भी आते हैं, लेकिन कुछ पाउडर फॉर इंजेक्शन होते हैं, यानी कि पाउडर फॉर्म में होंगे और नर्स जो होगा वो खुद इसको रिकॉन्स्टिट्यूट करके आपको देगा। 500 mg, 1000 mg, 2 ग्राम, इवन 6 ग्राम तक भी अवेलेबल है। अच्छा, मैकेनिज्म, जैसे मैंने बात की एक antibiotic है, antibiotic में एक क्लास आती है सिफेलोस्पोरिन्स। अब सिफेलोस्पोरिन का काम क्या है, देखें फर्ज करें आपके पास एक बैक्टीरिया है जिसकी एक सेल वॉल है। अब बैक्टीरिया की सेल वॉल आपस में होती है क्रॉस लिंक्ड, इस क्रॉस लिंकिंग को हम कहते हैं ट्रांसपेप्टाइडेशन, और ट्रांसपेप्टाइडेशन के लिए एक स्पेसिफिक एंजाइम चाहिए transpeptidase, we call it penicillin binding protein, जो कि बेसिकली ट्रांसपेप्टाइडेज है। आपकी जो ड्रग है सिफेलोस्पोरिन जैसे Ceftazidime, वो आती है और इस पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन को ब्लॉक कर देगी, मींस ट्रांसपेप्टाइडेशन आपने बंद करवा दी। जब ट्रांसपेप्टाइडेशन बंद हो गई तो बैक्टीरिया की सेल वॉल सिंथेसिस भी ब्लॉक हो गई, बैक्टीरिया सेल वॉल नहीं बना पाएगा, जिसकी वजह से बैक्टीरिया की डेथ हो जाती है। इस तरीके से आपकी ड्रग काम करती है। अब बैक्टीरिया तो बहुत सारे हैं, ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के खिलाफ बहुत अच्छा काम करती है और ग्राम पॉजिटिव के खिलाफ ज्यादा इफेक्टिव नहीं है। Pseudomonas एरोजिनोजा जितना खतरनाक बैक्टीरिया है उसके खिलाफ बहुत खूबसूरत काम करती है, लेकिन इसके साथ साथ हायर एफिकेसी भी है जो रेजिस्टेंट हैं, यानी वो ऑर्गेनिज्म जिन पे बाकी antibiotic काम नहीं करती, Ceftazidime वहां पे बेहतर चॉइस हो सकती है। अब मैं आता हूं वो बीमारियों की तरफ के जिनमें इसका इस्तेमाल है। Bone एंड जॉइंट्स infection, अब हड्डियों का या जोड़ों का जो इन्फेक्शन है, अब आप जानते हैं सीवियर काइंड ऑफ इन्फेक्शन लोगों को एडमिट होना पड़ता है, तो नर्स इस्तेमाल करेगा दो ग्राम की ड्रग आपको इंट्रावीनसली लगाता है दिन में दो बार, एवरी ट्वेल्व आवर्स, तो यानी कि दिन में दो बार सुबह शाम।
गायनोकोलॉजिकल या इंट्रा एब्डोमिनल इन्फेक्शंस, यानी ख़वातीन में अगर गायनोकोलॉजिकल है या फिर पेट के अंदर की इन्फेक्शंस हैं, डोज वही रहेगी, दो ग्राम की इंजेक्शन आपको लगाई जाती है डायरेक्ट ब्लड में। फिर पल्मोनरी इन्फेक्शन, यानी कि अगर आपके सीने में, लंग्स में, फेफड़ों में कहीं भी इन्फेक्शन हो गया है, और ख़ास करके सूडोमोनास स्पीशी बहुत ही सीवियर काइंड ऑफ इन्फेक्शंस फैलाते हैं। जिन लोगों को सिस्टिक फाइब्रोसिस हो वो हाई रिस्क पर हैं। Now understand the terminology, cystic fibrosis एक जेनेटिक डिजीज है जो कि आपके लंग्स से एसोसिएटेड है। ऊपर से सूडोमोनास ने भी इन्फेक्शन फैला दिया है, उस वक्त फिर आपके लिए बेहतर ड्रग ceftazidime हो सकती है। तीस से पचास एम जी पर के जी, देखें बॉडी वेट के हिसाब से दी जाती है हर बंदे को, चाहे आप दिन में तीन बार दें या आप दिन में मैक्सिमम डोज दें तो छह ग्राम से ज्यादा ना दें। अच्छा, यूटीआई ये लोगों को हो जाते हैं, खवातीन में ज्यादा होता है, मर्दों में यूटीआई कम होती है, लेकिन यूटीआई भी कुछ अनकॉम्प्लिकेटेड है, कुछ कॉम्प्लिकेटेड है, किडनी की तरफ चले जाते हैं, फैल जाते हैं। अनकॉम्प्लिकेटेड है, सिंपल है तो ढाई सौ एम जी की ड्रग भी काफी है। सीवियर का एक केस है तो पाँच सौ एम जी की ड्रग देनी पड़ती है। और लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शंस जैसे इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स हैं, जैसे एड्स वगैरह वाले हैं, या जिनका ट्रांसप्लांट हुआ है, या जो स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं, उन लोगों में कभी-कभी बहुत खतरनाक जानलेवा इन्फेक्शन हो जाते हैं, तब भी दो ग्राम तक की ड्रग दिन में तीन बार लगाई जा सकती है। याद रखिए ये ड्रग क्योंकि इंजेक्शन की फॉर्म में है, खुद नहीं लगाते, अस्पताल में एडमिट होके नर्स आपको ये इंजेक्शन लगाते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन के भी अपने प्रोटोकॉल्स हैं। जब आप इंजेक्ट करेंगे तो क्योंकि ये आईवी है, डायरेक्ट इंट्रावीनसली, तो आप तीन से पाँच मिनट लगाकर आराम आराम से इसको वेन में इंजेक्ट करवाते हैं और एक कोई कंपैटिबल इन्फ्यूजन के थ्रू आप लगा सकते हैं। और अगर आप इन्फ्यूज कर रहे हैं यानी वक्तन फवक्तन, तो तकरीबन आराम आराम से पंद्रह से तीस मिनट की इन्फ्यूजन में भी आप ड्रग इंजेक्ट कर सकते हैं और एक पेशेंट को पंद्रह से तीस मिनट के अरसे के दौरान ड्रग पूरी पहुंच जाती है। इसके अलावा अगर आप तो आईवी की बजाय इंट्रा मस्कुलर लगाएं, डायरेक्ट अपने मसल में लगाना है, तो याद रखिए डीप मसल में लगाना है, यानी कि सुपरफिशियल नहीं बल्कि डीपली इंजेक्ट करना है और अपने डीप मसल में लगा देनी है। अच्छा, चंद एडवर्स इफेक्ट्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं क्योंकि ये एक, अ, जो है आपके पास, अ, पेनिसिलिन बाइंडिंग प्रोटीन से बिलोंग करती है, सेफेलोस्पोरिन बीटा लैक्टम ड्रग है, तो कुछ एडवर्स इफेक्ट, साइड इफेक्ट्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि ये इंजेक्शन है, फिलिबाइटिस के चांसेस हो सकते हैं। इंजेक्शन में फिलिबाइटिस हो जाता है, जहां पे इंजेक्ट किया जाता है वहां पे इंजेक्शन फैल सकता है, रैश वगैरह स्किन के ऊपर प्रॉब्लम आ सकती है, थ्रोम्बोसाइटोसिस, प्लेटलेट्स पे फर्क पड़ सकता है। जिस जगह पे ड्रग लगाई जा रही है क्योंकि इंजेक्शन है आपको दर्द महसूस हो सकता है, क्योंकि ये पेनिसिलिन की, अ, जो है तरह की ड्रग है उनसे बिलोंग करती है, एलर्जिक रिएक्शन, हाइपर सेंसिटिविटी के रिएक्शन हो सकते हैं। वाइट ब्लड सेल्स के ऊपर इसका फर्क पड़ सकता है, इवन ड्रग का लिवर के ऊपर फर्क पड़ सकता है, ट्रांसएमिनेजेस के लेवल चेंज हो सकते हैं, AST और ALT पे फर्क पड़ सकता है। और सबसे एंड पे आप जानते हैं जब आप एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करते हैं तो डायरिया वैसे ही एंटीबायोटिक्स के साथ हो जाता है। So that is the major information about antibiotics. इसके अलावा if you have any question regarding the lecture आप कमेंट सेक्शन में पूछिए। इसके साथ साथ हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हर आने वाली ड्रग पहुंचाई जा सके। शुक्रिया।